नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, अभी की बड़ी खबर है। खबर क्या है, पहले इस खबर को आपको देखना चाहिए। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, अभी की बड़ी खबरें हम आपको दिखा रहे हैं STG News चैनल पर। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। ब्रेकिंग न्यूज देखिए पहले क्या है। इस वक्त की बड़ी खबर है, स्वास्थ्य विभाग में इन पदों पर होगी बहाली। स्वास्थ्य विभाग में सात हजार नौ सौ सतासी पदों के लिए नई अपडेट हम लेकर आए हैं। स्वास्थ्य विभाग में नौकरी को लेकर क्या अपडेट है, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम STG News चैनल पर आपको हम दिखा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग में इन पदों पर होगी बहाली। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम STG News चैनल पर दिखा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रमेश कुमार है। इस वक्त हम बात करने वाले हैं जैसे स्वास्थ्य विभाग को लेकर नौकरी के क्या अपडेट है। कल ही जो है स्वास्थ्य विभाग में सात हजार नौ सौ सतासी पदों के लिए अपडेट आई है। हम ये इसमें बताएंगे कि आखिर कौन-कौन से पद हैं जो कि इसमें बहाली होने वाली है। क्या इसमें ANM, GNM या फिर लैब टेक्नीशियन की जगह मिली है या नहीं मिली है, ये तमाम ऐसे पोस्ट हैं जिस पर हम आप फोकस करेंगे। एक चीज और कहूंगा कि अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। और एक चीज और भी कहूंगा कि अभी तक अपने टेलीग्राम को अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, हमसे सीधी बात कर सकते हैं। कोई भी अपडेट आपको कोई भी समस्या हो हम सीधे आपसे बात करते हैं। इससे अच्छा चैनल आपको नहीं मिलने वाला। STG News चैनल एक टीम की तरह है और जो भी अपडेट होती है यहाँ पर पुख्ते के साथ हम आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए पहला पॉइंट जो है कि स्वास्थ्य विभाग में सात हजार नौ सौ सतासी पदों की भर्ती के क्या अपडेट है, इसके बारे में हम बात करेंगे। हमारे पास न्यूज की कटिंग है, उसमें क्या लिखा है, तमाम ऐसे चीजें हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस वक्त की बड़ी खबर है, कैबिनेट के बैठक में शैक्षणिक पदों को लेकर ड्रेसर तक के पदों की नई मंजूरी मिली है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग में सात हजार नौ सौ सतासी पदों के लिए भर्ती के अपडेट आ गए हैं। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जो पटना से निकल के आ रही है। नीतीश कुमार के अध्यक्षता में मंगलवार में आयोजित कैबिनेट बैठक में सोलह प्रस्तावों पर स्वीकृति की गई। राज्य के राज्य सरकार में स्वास्थ्य सेवाओं को गुणवत्ता के सुधार के लिए सात हजार नौ सौ सतासी पदों को सृजन की स्वीकृति दी गई है। इनमें से मेडिकल कॉलेज को शैक्षणिक पदों को लेकर सदर अस्पताल के ड्रेसर तक का पद शामिल है। अब यहां देख सकते हैं न्यूज की कटिंग में साफ साफ लिखा है, सत्रह मेडिकल कॉलेजेज में दो हजार छह सौ तिहत्तर नए पद की स्वीकृति दी गई है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, राज्य में कार्यरत मेडिकल कॉलेज अस्पताल में आठ प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज को अस्पतालों के यानी कुल सत्रह मेडिकल कॉलेज को नेशनल मेडिकल कमीशन और मापदंडों के अनुसार कोविड नाइन्टीन को लेकर हेल्थ मैनेजमेंट को ठीक करने के लिए दो हजार छह सौ तिहत्तर पदों की सृजन की स्वीकृति दी गई है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जैसा कि आप बात बताया जा रहा है तेजस्वी यादव जो कैबिनेट में मंजूरी मिली है, सत्रह मेडिकल कॉलेजेज में दो हजार छह नए पद को स्वीकृति दी जाएगी। जैसा कि आपने जानते हैं कि कोविड के समय में बिहार का पूरा सिस्टम खराब हो गया था, उसको सरकार संज्ञान में ले रही है और उसको दोबारा से दुरुस्त करती है कि कभी भी ऐसी पेंडेमिक आती है तो उससे लड़ा जा सकता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट इस टॉपिक पर है, आपको ध्यान से देखना है, इनके लिए इनके लिए पदों के लिए किया गया है सृजन। सबसे बड़ी चीज है कि अस्पतालों में तीन वर्षीय अनिवार्य सेवा यानी 3990 पद हैं। हम आपको बता रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस के जॉब है, ये संविदा पर तीन साल के लिए आपको बॉन्ड भरवाया जाएगा, इसके बाद आपको नौकरी पर रखा जाएगा। इसके बाद आपको तीन साल के बाद कोई गारंटी नहीं है कि आपकी जॉब रहेगी या नहीं रहेगी, ये हम नहीं कर सकते, इसलिए कि ये संविदा का कॉन्ट्रैक्ट है जो इसमें बताया जा रहा है। अस्पतालों में तीन वर्षीय अनिवार्य सेवा देना है, यानी आपको बॉन्ड पेपर आपको भरकर ही काम करना है, आप जा नहीं सकते कहीं और। देख सकते हैं मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दो हज़ार छह सौ तिहत्तर पद हैं। मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दो हज़ार छह सौ तिहत्तर पद है। जीएमसी छपरा में जो 423 पद है, समस्तीपुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 423 है और पीएमसीएच में दो सौ उनतीस पद है और सदर अस्पताल में 210 और बिहार औषधि नियंत्रण प्रयोगशाला के लिए 39 पोस्ट है, यानी उनतालीस पोस्ट यहाँ निकल के सामने आ रही है। यानी साफ साफ है कि जो मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दो सौ छिहत्तर है, जीएससी छपरा में 423 है, समस्तीपुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 423 है और पीएमसीएच में दो सौ उनतीस, सदर अस्पताल में 210 और बिहार औषधि नियंत्रण प्रयोगशाला में जो पोस्ट हैं उनतालीस है। तो इसमें अभी भी ANM जीएनएम को प्रायोरिटी नहीं दी दे रखी गई है, लेकिन जैसे ही सरकार अगर बड़े पैमाने पर वैकेंसियां निकालती हैं तो बीटीएससी के तरफ से जीएनएम की परमानेंट वैकेंसी जरूर आएगी। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ आपको हम दिखा रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट है स्वास्थ्य विभाग में छात्रों के बंद पेपर यानी बॉन्ड पेपर के आधार पर तीन वर्ष के अनिवार्य सेवा के लिए 3990 पद की स्वीकृति दी गई है। जैसा कि हमने बताया था आपको कि ये जो पद है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस का दौर जॉब है, इनमें से पहले 1330 पदों की नियुक्ति होगी। ये भी बात तय है कि 3990 का नहीं होगा, अभी जो फिलहाल जो लिया जाएगा 1330 पदों की नियुक्ति होगी, जो तीन साल में कुल जो 3990 पदों की पीजी तथा डिप्लोमा छात्रों की नियुक्ति हो सकेगी। मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में सीनियर विशेषज्ञ चिकित्सक के रूप में, जबकि अस्पतालों में विशेष चिकित्सक के रूप में पद स्थापित किया जाएगा। यानी यहाँ भी साफ-साफ सरकार ये कहना चाह रही है कि 3990 जो है तो कॉन्ट्रैक्ट का है, उसमें से पहले साल यानी जो पहले लिया जाएगा एक हजार तीन सौ तीस पद को लिया जाएगा। अब यहाँ समझने वाली बात है, सब छपरा और समस्तीपुर में क्या खबर है। प्रयोगशाला अगमकुआ पटना में विभिन्न विभिन्न कोटि के 39 पदों को सृजन की स्वीकृति दी गई है। पटना मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में कैंसर विभाग में दो पदों का सृजन का स्वीकृति दी गई है। तो इस वक्त की सबसे हम बड़ी खबर बता रहे हैं, प्रयोगशाला अगम कुआं पटना के विभिन्न विभिन्न कोटिये में उनतालीस पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। पटना मेडिकल कॉलेज के अस्पताल में कैंसर विभाग में दो सौ उनतीस पद को सृजन की स्वीकृति दी गई है। तो आप लोग अभी निराश मत होइए, चाहे ANM है, GNM है, चाहे लैब टेक्नीशियन। आने वाले समय में स्वास्थ्य विभाग में बहुत सारे वैकेंसियां हैं, जैसा कि हम बार बार आपको अपडेट दे रहे हैं कि स्वास्थ्य विभाग और शिक्षा विभाग ही दो ऐसी वैकेंसी जहां पर है कि पोस्ट सबसे ज़्यादा होने वाली है। तो जो बीटीएससी से ANM, GNM, lab technician, Madhepura के जो हैं लैब टेक्नीशियंस, बीएससी नर्सिंग वाले तमाम लोग अभी आप लोग इंतजार कीजिए और इंतजार बहुत जल्द खत्म होने वाला है। इस पर तेजस्वी यादव की आखिरी मोहर लगनी बाकी है, लेकिन हम अपडेट दे रहे हैं कि आप लोग निराश मत होइए, अपडेट कभी भी खुशखबरी आ सकती है। इसलिए आज के न्यूज में ही वक्त हो गया है विदा लेने का। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए STG NEWS चैनल के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए और टेलीग्राम का लिंक इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको भी आप फॉलो जरूर कीजिए। अपने फ्रेंड को शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि इससे अच्छा बेस्ट चैनल नहीं हो सकता।